आज मैं दोस्की एनिवर्सरी पार्टी है तो दोस्की एनिवर्सरी पार्टी में जाने के लिए मुझे क्या पहना चाहिए ये कलरफुल शिर्ट पैन ये फॉर्मल शिर्ट पैन प्रसान तू आफिस नहीं जा रहा है जो फॉर्मल पैनेगा इसलिए मैं कलाबूल शेर्ट में पहनूंगा और मुझे एनिवेस्टी पार्टी में जाने के लिए क्या पहनना चाहिए यह जिन स्टॉप या यह फ्रॉक मैं छुटी बच्चियू और छुटी बच्ची तो फ्रॉक में अच्छी लगती है इसलिए मैं फ्रॉक पहनूंगी बालो का दो चुटी बनाना है या खूल हैरसल करना है मैं बालो का दो चुटी बनाऊंगी और मैं कूल हैरसल करूंगा कानों में येरिंग्स पहनना है या हाथों में घड़ी पहनना है मैं तो घड़ी पैनता हूँ इसलिए घड़ी पैनूँगा और मैं हाथों में घड़ी भी पैनूँगे और कानों में ये रिंग्स भी पैनूँगे गले में नेकलिस पैनना है या चीन पैनना है मैं तो चीन पैनूँगे तो anniversary party में जाने के लिए हमें क्या लेकर जाना चाहिए? गिफ लेकर जाना चाहिए? या खाली हाथ जाना चाहिए? जिस भी party में जाने के लिए हमें gift की जरुत पढ़ती है इसलिए हम gift लेकर जाएंगे वीडियो पसंद आये तो like और subscribe दोरों कर देना और comment में जरुर बताना आपको किसका लुक पसंद आया प्रशान के लिए नेस्ट वीडियो आज हम करने वाले हैं अमीर वर्सेज भिखारी लुक चैलेंज मैं बनूँगा अमीर और मैं बनूँगी भिखारी तो हमें अमीर और विखारी बनने के लिए क्या पहना चाहिए ये फटे हुए कपड़े या ये modern कपड़े अमीर तो महेंगे कपड़े पहनते इसलिए मैं ये modern कपड़े पहनूँगा और विखारी तो फटे हुए कपड़े पहनते इसलिए मैं फट्टी वे कपले पहनूंगी बालो का एक चोटी बनाना है एक खुले छोड़ना है इसारी कभी भी अपने बालो में कंगी नहीं करते तो वे एक चोटी कैसे बनाएंगी इसलिए में बालो को खोलूंगी आतों में वाच पहनना है या कटरो लेना है अमीर तो हमेशा अपने हाथ में ब्रेंडेड वॉच्ष पहनते इसलिए मैं वॉच्ष पहनूंगा और बिखारी का तो बुजराई बिक माँ की होता उनकी हाथ में तो कटरो लेता है इसलिए मैं कटरो लूँगी आफिस बैग लेना है या प्लास्टिक बैग लेना है अमीर तो ओफिस जाते तो उन्हें फाइल्स रखने के लिए ओफिस बैग की ज़रुद तो पड़ेगी न इसलिए मैं ओफिस बैग लूँगा और विखाई दिन भरत पूरा का सराखने के लिए प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करते इसलिए मैं प्लास्टिक बैग लूँगी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर देना और कमेंट में जरूर बताना आपको हमीर पसंद है या भिखारी नेक्ट वीडियो आज मैं करने वाली हूँ बैंगोली लुक चैलेंज तो बैंगोली लुक के लिए मुझे क्या पहनना चाहिए बैंगोली सारी या सिम्पल सारी बेंगोली लुक चलेंज करना है इसलिए बेंगोली सारी बेंगोली मेकप या चुरेल मेकप मुझे चुरेल नहीं बनना है बेंगोली बनना है इसलिए बेंगोली मेकप कमर में कमर बंदी लगाओ या बैर्ट लगाओ सारे के साथ कुण बेल लगाता है सिरे कमर बंदी कानों में जूंके पैनो या गले में हार पैनो कानों में जूंके भी पैनोंगी और गले में हार भी पैनोंगी हाथो में चूरी पैनो या ब्रेसलेट पैनो सारे के साथ कुण ब्रेसलेट पैनता है इसलिए मैं तो चूड़ी पहनूंगी नाक मैं नथन नी पहनू या नो स्रिंग पहनू डेंगोरी जैसे दिखने के लिए मैं तो नथन नी पहनूंगी हाथो मैं आलता लगाओ या मैं नी लगाओ आमी बंगाली आमी तो आलता लगाबो आमें एक तर सुन्दरी, आमें किरिकुम लगता सी मा, आमें दुर का बुजा देखते जबो आमा के ठाका दो ना दारा, एने ठाका धन्नो बात मा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइप और सुस्क्राइब दोनों ही कर देना नेक्ट वीडियो आज मेरे साधी है, लेकिन कोई ही मुझे तयार करने नहीं आया इसलिए मैं खुदे तयार होंगी तो अपने साधी के लिए मुझे क्या पहनना चाहिए यह लहेंगा, यह जीन स्टप, मुझे दूलन बनना है और दूलन तो ने जीन स्टप पहनती है वो तो लहेंगा पहनती है, इसलिए मैं लहेंगा पहनूंगी ब्राइडन मेकप करना है, यह सिंपल मेकप करना है अगर मैं सिंपल मेकप करूंगी, तो मैं आम इंसान दिखूंगी और मुझे तो दूलन पहनना है, इसलिए मैं ब्राइडन मेकप करूंगी कानों में जुम के पहनना है या टॉक पहनना है सुन्दर दूलन बंडी के लिए मैं कानों में जुम के पहनना है मांग में मांगती का लगाना है या बिंदी लगाना है इंडियन दूलन तो मांग में मांगती का भी लगाती है और बिंदी भी लगाती है इसलिए मैं दोनों लगाऊंगी गले में हार पहनना है या नाक में नथिन पहनना है गुलन तो गले में हार भी पहनती है और नाक में नथिन भी पहनती है इसलिए मैं दोनों पहनूंगी हातों में लाज चुड़े पहनना है या हरी चुड़े पहनना है